नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। हिजाब controversy में आज कर्नाटक में एक और नया मामला देखने को मिला, जहां एक तरफ ये मामला इस वक्त कोर्ट में है, हिजाब controversy सभी तरफ बढ़ रही है, अलग-अलग शहरों में हिजाब को लेकर प्रदर्शन किया जा रहा है। वहीं आज एक बार फिर से कर्नाटक के स्कूल में कुछ लड़कियां हिजाब पहनकर पहुंची। ये तब हुआ जब कोर्ट ने ऑलरेडी आदेश दिया हुआ है कि अभी स्कूल्स खुल रहे हैं और स्कूल्स में कोई भी रिलीजियस आउटफिट पहनकर नहीं जाना है, जो स्कूल का ड्रेस कोड है वही पहनकर जाना है। कोर्ट के इन ऑर्डर्स को देने के बाद ही स्कूल्स को खोला गया, जिसका मतलब ये था कि स्टूडेंट्स को अब अपने यूनिफॉर्म में ही जाना है। आज कुछ लड़कियां स्कूल पहुंची, वो यूनिफॉर्म में तो थी लेकिन यूनिफॉर्म के साथ वो हिजाब पहने नजर आई, जिसके बाद Teacher स्कूल के बाहर आई और Teacher ने लड़कियों को हिजाब उतारने के लिए कहा। लड़कियों के पेरेंट्स भी वहां पर मौजूद थे। पेरेंट्स ने Teacher से आग्रह किया कि हिजाब ये एक बार क्लास में चली जाए, उसके बाद भी जाकर उतार सकती हैं, लेकिन टीचर्स नहीं माने। टीचर्स ने स्कूल के बाहर ही उन लड़कियों से हिजाब उतरवाया। हालांकि उन्होंने इतना आसानी से हिजाब उतारा नहीं था। Teacher और पेरेंट्स के बीच काफ़ी देर तक ये बहस चली और फिर लड़कियों ने अपना हिजाब निकाला, जिसके बाद उन्हें स्कूल में एंटर करने दिया गया। सोशल मीडिया पर अब ये नई वीडियो वायरल हो रही है। सबसे बड़ी बात ये कि अभी जब इंट्रीम एक ऑर्डर कोर्ट ने दे दिया है कि अभी कोई भी रिलीजियस आउटफिट स्कूल में नहीं पहनना है, उसके बावजूद क्यों ऐसा किया जा रहा है। वहीं कुछ हद तक ये भी लगता है कि सिर्फ इस हिजाब controversy को थमने ना दे, ये controversy चलती रहे, इसलिए भी इस तरह की चीजें की जाती है, क्रिएट की हुई। वेल, आपकी क्या राय है, आपका क्या कहना है, कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। खबर ठिकाना में अभी के लिए बस इतना ही। पल पल की अपडेट्स को हिंदी में जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल खबर ठिकाना।